तांबे और पीतल के बर्तन को साफ करना अक्सर काफ़ी मुश्किल और मेहनत का काम होता है, लेकिन मैं आज आपको बताऊंगी कि कैसे आप घर में मौजूद सामान से बड़े ही आसानी से और बहुत ही कम मेहनत में चमकता हुआ बना सकते हैं। तो दो तरीका बताऊंगी, जो भी आपको आसान लगे उससे आप इसे साफ कर सकते हैं। नमस्कार, मैं Anuradha Dubey momsmagic tastyfood में आपका स्वागत करती हूँ। अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी पहला तरीका, जिससे हम साफ करेंगे तांबे के बर्तन। तो इसे साफ करने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक चम्मच टमाटर केचप, जो कि सारे घरों के किचन में बड़ी आसानी से मिल जाता है। अब हम इस सॉस को अच्छी तरीके से सारे तांबे के बर्तन के ऊपर लगा देंगे। तो सबसे पहले हम साफ करेंगे इस लोटे को। आप इस सॉस को अच्छी तरीके से अंदर बाहर इस लोटे में लगा दें और जैसे जैसे आप इस सॉस को बर्तन के ऊपर लगाते जाएंगे वैसे वैसे आपका बर्तन साफ होता जाएगा। लोटे में हमने अच्छी तरीके से सॉस को लगा दिया है। लोटे को अब हम साइड में रख देंगे और थाली में भी हम अच्छी तरीके से सॉस को लगा लेंगे। मैं इससे आपको तांबे के बर्तन साफ करके दिखा रही हूँ, आप यहाँ इससे पीतल के बर्तन भी साफ कर सकते हैं। और सॉस को लगाने के बाद हम दो मिनट के लिए थाली को साइड में रख देंगे। तो दो मिनट के बाद आप देख सकते हैं कि जो हमारी थाली है अच्छी तरीके से साफ हो चुकी है, लेकिन इसमें जो भी जिद्दी दाग बचे हुए हैं उसे हम इस तरीके से स्क्रबर से साफ कर लेंगे। तो स्क्रबर में हमने यहाँ पे थोड़ा सा विम बार लगा लिया है और इसी से हम हल्का सा इसे रगड़ेंगे और सारी गंदगी को निकाल देंगे। बहुत ज़्यादा हमें इसे नहीं घसना है, जैसे ही आप इसे हल्का सा रगड़ेंगे वैसे ही सारा निकल जाएगा। और इसी तरीके से हम लोटे को भी साफ कर लेंगे। और बहुत ही हल्का सा रगड़ने के बाद आप देखेंगे कि जो हमारा बर्तन है बहुत ही अच्छी तरीके से चमकने लगा है। तो यहाँ पे मैं आपको इसे धोकर दिखा देती हूँ। खाली टमाटर केचप यूज करके आप तांबे के बर्तन को कितनी अच्छी तरीके से साफ कर सकते हैं। तो ये देखिए, धोने के बाद ये बिल्कुल नए जैसे दिखने लगा है। यहाँ पे आप एक बात का ध्यान रखें कि तांबे और पीतल के बर्तन को मांजने के बाद आप इसे तुरंत पोंछ दें, क्योंकि तांबे और पीतल के बर्तन को पानी और हवा लगने के बाद ये तुरंत ही काले पड़ने लगते हैं। तो कॉटन के कपड़े से इसे अच्छी तरीके से पोंछ लें। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक चम्मच सॉस से कितनी अच्छी तरीके से चमचमाने लगी है हमारी थाली और एक भी दाग आपको इस थाली में नहीं दिख रहा होगा। और लोटे को भी हम अच्छी तरीके से धोकर साफ कर लेंगे। तो ये देखिए, लोटा भी हमारा बहुत अच्छी तरीके से साफ हो चुका है। इसे भी हम अच्छी तरीके से सूखे कपड़े से पोंछ देंगे। आप इसे इस तरीके से रोज साफ करेंगे तो जो आपका तांबे का बर्तन है वो कभी भी काला नहीं पड़ेगा और इस तरीके से चमचमाता ही रहेगा। तो आप देख सकते हैं जो हमारा लोटा है वो बिल्कुल नए जैसा लग रहा है। अब मैं आपको बताऊंगी दूसरा तरीका। तो मैंने यहाँ पे लिया है एक भगोने में दो लीटर पानी और इस पानी को हम गैस के ऊपर रख देंगे और पानी को गर्म होने देंगे। पानी हमारा अच्छी तरह से गर्म होकर उबलना शुरू हो चुका है। अब हम इस गर्म पानी में डालेंगे आधा नींबू का रस।
और इस पानी में हम डालेंगे दो चम्मच विनेगर यानी कि सफ़ेद सिरका। और सिरका भी आपको किसी भी किचन में बड़ी आसानी से मिल जाता है। और अब हम इस गर्म पानी में डालेंगे जो हमने पीतल के बर्तन को रखा हुआ है। तो इस तरीके से सारे बर्तन को हम इस पानी में डाल देंगे और इस पानी में हम डालेंगे एक चम्मच डिटर्जेंट और एक चम्मच नमक। डिटर्जेंट आप कोई भी ले सकते हैं जो भी आपके घर में यूज होता है। इस तरीके से हम हल्का सा इसे चला देंगे और इसे दो से तीन मिनट तक अच्छी तरीके से उबलने देंगे। और इस तरीके से इसे पानी में उबालने के बाद जो भी इसमें काला कचरा और ऑयल रहता है वो भी निकल जाता है। तो इसे उबालते हुए मुझे दो मिनट हो चुका है और आप देख सकते हैं कि पानी भी बिल्कुल गंदा हो चुका है। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और पानी को हल्का सा ठंडा होने देंगे। तो यहाँ पे पानी हमारा हल्का सा ठंडा हो चुका है और इसे पूरी तरीके से ठंडा नहीं करना है, हल्के ही गर्म पानी में हम इसे साफ करेंगे। तो उबालने के बाद जो काली काली गंदगी थी वो आधा निकल चुकी है, लेकिन हमें इस बर्तन को चमकाना है। जो हमने इसमें नींबू डाला था उसका पार्ट हमारे पास थोड़ा सा बचा हुआ है। उस नींबू के टुकड़े में हम हल्का सा लगाएंगे बेकिंग सोडा और आप देखेंगे कि जैसे जैसे आप बेकिंग सोडा और नींबू इसमें रगड़ते जाएंगे वैसे वैसे जो आपका बर्तन है बिल्कुल क्लीन होता जाएगा। आप यहाँ पे बेकिंग सोडा की जगह पे नींबू और नमक भी रगड़ सकते हैं, लेकिन इस तरीके से बेकिंग सोडा को रगड़ने से ये काफी जल्दी साफ हो जाता है। तो सारे बर्तन में लगाने के बाद हम इसे हल्का सा इस तरीके से स्क्रब कर देंगे। तो हल्का सा इस तरीके से स्क्रब करने के बाद आप देख सकते हैं कि जो हमारा बर्तन है वो काफी चमकने लगा है। तो इसी तरीके से सारे बर्तन को हम हल्के हाथों से स्क्रब कर लेंगे। अब हम इन सारे बर्तनों को अच्छी तरीके से पानी में धो लेंगे। सारे बर्तन को धोने के बाद इसे भी हम अच्छी तरीके से पोंछ लेंगे। पीतल और तांबे के बर्तन को धोने के बाद इस तरीके से पोंछ देंगे तो ये लंबे समय तक इसी तरीके से नए बने रहते हैं। और अगर आप इसे नहीं पोंछेंगे तो इसमें तुरंत दाग पड़ने लगता है। क्योंकि हमने सारे पार्ट्स को अलग-अलग किया है तो इसे हम ज्वाइन कर देंगे। तो पाँच मिनट में हमारा पीतल का बर्तन भी अच्छी तरीके से चमचमाने लगा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो बर्तनों में काली काली कीट जमी थी वो भी निकल चुकी है। तो बर्तन साफ करने के लिए आपको मार्केट में बहुत सारी ऐसी चीज मिल जाएंगी जिसमें कि केमिकल का बहुत ज्यादा यूज होता है, जो कि आपके हाथों और आपके सेहत के लिए अच्छी नहीं होती है। और इस तरीके से घर में मौजूद सामान से ही आप अपने बर्तन को रोज घर में चमका सकते हैं।
अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो उस सब्सक्राइब के लाल बटन को दबाना ना भूलें, क्योंकि वो बिल्कुल फ्री है। और अगर आपको ये रेसिपी मेरी पसंद आई हो तो लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।
प्लीज़ अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।